क्यों तुम आ नहीं रहे ममा ने करा है अजनभी ओके गाड़ी में मत सवार होना यह स्कूल की बस है अगर तुम मेरा बैटा हो बागो अब आपको यकीन नहीं आएगा अगर मैंने बताया कि मैं हवा से तेज भाग सकता हूँ और फिर क्यों करते हैं आमिर फामिली फिल्म में पसंद आमिर जानते हैं तीन सो करोन फिल्म की रेसिपी नमस्कार एक बार फिर साब सभी का स्वागत है बॉलिग्राथ स्टूडियोस में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्कत यागी दोस्तों आमिर खान ने हमें सल्मान खान के साथ अंदाज अपना-पना से लेकर फिल्मों के साथ अपने फांस को यह प्रूफ कर दिया है कि आमिर खान बॉलिवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट क्यों कहलाए जाते हैं आमिर खान की अदाकारी का कुछ ऐसा जल्वा है कि उनकी हर फिल्म दोसों से तीन सो करोड से कम नहीं कमाती और उनकी हर फिल्म की कुछ ऐसी हाइप होती है कि उनकी फिल्म के थियेटर से उतरने से पहले ही सभी फिल्म को देख चुके होते हैं आप आमिर खान फिर से अपना यह जल्वा दिखाने के लिए वापस आ रही है और इस बारं का अंतास फिर से जबरदस्थ होने वाला है जी हाँ दोस्तो हम बात कर रही हैं आमिर खान की अब कमित फिल्म लाल सिंग चड़ा की आपको बता दे कि आमिर खान अपने पुराने हिट फिल्मों की रेसिपिक अस्तमार इस फिल्म में भी करने वाले हैं यानि कि ये फिल्म भी आमिर की बागी फिल्मों के जैसे फामली ड्रामा होने वाली है जिसे हर उम्र के लोग इंजोई कर पाएंगे और साथ ही इस फिल्म में बड़े से बड़े आक्टर देखने को मिलने वाले हैं एक अच्छी स्क्रिप्ट और प्यारे से साउंट्राक के साथ ये फिल्म तीन सो करोड की कमाई आराम से करने वाली है लाल सिंग चड़ा में दोस्तों आविर खान और करीना कपूर खान नज़र आएंगे और इसे अद्विच चंता में डिरेक्ट करने वाले हैं जिसमें प्रीतम का म्यूजिक और लिरिक्स अमिताब भट्या चारे ने लिखे हैं आपको बता दें कि ये फिल्म वाई कॉम 18 स्टूडियोस प्रेजन कर रही है हेट फिल्म की रेसिपी के सारे इंग्रीडिंस के साथ एक और खास बात ये है कि मिस्टर परफेक्शनिस्ट की ये फिल्म काफी अवेड़े है क्योंकि काफी समय से आमिर ने बड़े परदे पर अपना जल्वान नहीं दिखाया है और साथ ही लाल सिंग चड़्डा में आमिर खान के ट्री इडियट्स के को स्टार्स करीना कपूर खान और मुना सिंग के साथ फिर से नज़र आएंगे और आमिर के फैंस इस रियूनियन को देखने के लिए काफी जादा एक्साइड़ है साथी दोस्तों फिल्म में नागा चेतन्य और माना वीजे भी लीड रोल्स में दिखने वाले है आपको बता दे कि लाल सिंग चड़ा फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया गया है और इस फिल्म के लिए अभी से ही लोगों के बीच भारी एक्साइटमेंट और जोच देखने को मिल रहा है अब ये फिल्म जब भी थिएटर्स में आएगी क्या धमागा होगा ये तो फिल्म के रिलीज होने के बाद भी पता चलेगा अब हम तो इस फिल्म को देखने के लिए काफी एक्साइटेट हैं और आप तो जाए जल्दी से जाके हमें अपने एक्साइटमेंट का लेवल कॉमेंट सेक्शन में बता दीजिए इसी के साथ मैं अरुष का त्यागी लेती हूँ आपसे इजाज़त बन रही हमारे साथ और देखते रहे बॉलीग्राग स्टूडियोज हम फिर हासर होंगे एक नए वीडियो के साथ में हमारी आज की राइटर है सान्य भारगव